अगर आप भी अपने कमज़ोर, टूटते, झड़ते, सफ़ेद बालों की समस्या से परेशान है, अपने बालों को तेज़ी से मोटा, लंबा, घना, मजबूत बनाना चाहते हैं, काला बनाना चाहते हैं, बालों को नेचुरल सा कलर देना चाहते हैं, तो एक बार मेरे बताए गए तरीकों से प्याज का रस का यूज़ करके देखिए अपने बालों के लिए। आपके बाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, मजबूत और हेल्दी होंगे, साथ ही झड़े हुए बाल वापस आने लगेंगे और इस तरीके से आपके बाल मोटे, लंबे, घने होने लग जाएंगे। इस रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और इसको बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन उसके लिए प्लीज़ पूरा वीडियो जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इस रेमेडी को बना लेना ही नहीं, लगाना कैसे वो भी जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। ये रेमेडी आपके बालों की सारी प्रॉब्लम्स को दूर तो करता ही है, साथ ही बालों को बहुत ही ज़्यादा सिल्की, शाइनी, स्मूथ भी बनाता है और बालों के झड़ने की समस्या एक बार में ही आपकी दूर होने लग जाएगी। इस रेमेडी को लगाते ही आपके हेयर फॉल से आपको छुटकारा मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा खुश होने वाले हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं, बस आपको प्याज का जूस निकाल लेना है और उसमें क्या ऐड करना है वो आगे बता रही हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है हमें। तो चलिए फ्रेंड्स आप लोग के साथ शेयर करते हैं आज की होम रेमेडी जो कि है हेयर केयर रिलेटेड। तो बालों की समस्या अनेक हो और समाधान बस एक, जो आज मैं बता रही हूँ। सबसे पहले हमें प्याज चाहिए होगा, लाल रंग का मध्यम आकार का प्याज हमें ले लेना है, उसको छील लेना है, इसका जूस निकाल सकते हैं आप, इसको मिक्सी में पीस करके भी जूस निकाल सकते हैं, लेकिन मैं तो ये कहूँगी अगर इसका बेहतर रिजल्ट आपको चाहिए तो आप इस तरीके से कद्दूकस करके जूस निकालेंगे, जैसे मैं निकाल रही हूँ। इसको पहले से ग्रेट कर लेंगे, अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे, उसके बाद बहुत ही ईजिली इसका जूस निकल जाता है। इसमें मौजूद होता है सल्फर, जैसे कि प्याज में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सल्फर पाया जाता है, जो कि बालों के झड़ने की समस्या दूर करता है, बालों की रिग्रोथ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, यानी कि जो झड़ गए बाल उसको वापस लाता है, या फिर यूँ कर लीजिए गंजेपन का एक बहुत ही अच्छा सा समाधान है प्याज। बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से बढ़ाता है, जिससे हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा मोटे, लंबे, घने, मजबूत होने लग जाते हैं। और इसका जूस निकाल लेंगे, उसके बाद इसमें हम और भी रेमेडी के लिए इंग्रेडिएंट्स ऐड करने वाले हैं, तो बने रहिएगा वीडियो में। और इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और आज की ये जो होम रेमेडी है एक तरह से हेयर डाई के जैसे भी काम करने वाली है। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद हो रहे हैं तो ये रेमेडी आपके बालों को सफ़ेद होने से रोकती है, साथ ही साथ जो बाल सफ़ेद हो गए हैं ना उसमें भी ये नेचुरल सा कलर लाएगा, आपके बालों को काला बनाने में हेल्प करेगा और इंस्टेंटली बालों का झड़ना रोक रोकता है। जैसा मैंने फील किया है वैसे मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो इसको लगाना कैसे है, बनाना कैसे वो तो बता ही रही हूँ। तो चलिए अभी देख लेते हैं किस तरीके से इसका हम जूस निकाल ले रहे हैं। जितनी क्वांटिटी में आपको चाहिए, जैसे कि आपके बालों की लेंथ के अनुसार से इसका जूस चाहिए होगा, तो लगभग मैंने आधा कटोरी लिया है प्याज का रस, उसमें हम amla powder ऐड करेंगे एक दो चम्मच के आसपास।
आंवला पाउडर बहुत अच्छा होता है, बालों को काला करने के साथ साथ मजबूत और घना बनाने में हेल्प करता है। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा आलमंड ऑयल ऐड कर ले रहे हैं और इसमें होता है प्रचुर मात्रा में विटामिन ई, जो कि बालों के लिए अच्छा होता है, बालों को तेज़ी से मोटा, लंबा, घना बनाने में हेल्प करता है और बालों की ग्रोथ को भी बढ़ाता है। सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और हो गया हमारा हेयर पैक बन करके रेडी, जो कि बालों का झड़ना भी रोकेगा, सफ़ेद होने से भी बचाएगा। और इसको आप कम से कम हफ्ते में एक या दो दिन ज़रूर लगाएं। इसको आप शैम्पू से पहले लगा लीजिए और इजली बना सकते हैं। अगर आपके बालों में तेल नहीं लगा है और आप चाहते हैं कि कुछ ऐसा पैक हम लगा ले और शैम्पू करें, तब ये बहुत ही बेस्ट रेमेडी है। अगर आप चाहते हैं ऐसे करना इजीली आप इसको बना सकते हैं और शैम्पू करने से पहले इस रेमेडी को लगा लीजिए। लेकिन इस रेमेडी को लगाने से पहले भी आपके बालों का साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे पहले आप बालों को साफ़ कर लीजिए, शैम्पू कर लीजिए, तब जाकर इस हेयर पैक को लगाएंगे तो और भी बेहतर रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। बाल सिल्की, शाइनी, स्मूथ होंगे ही, साथ ही बालों की जो भी समस्या है झड़ने टूटने की, सफ़ेद होने की, वो सब दूर हो जाएगी। और इस रेमेडी को उसी तरीके से आपको लगाना है जैसे आप कोई हेयर पैक लगा रहे हो, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बालों की जड़ों में इस रेमेडी को अप्लाई करें, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम्स हैं बालों की जड़ों से स्टार्ट होती है। जैसे कि बालों का सफ़ेद होना, जैसे आप देखेंगे कि बालों की जड़ें से ही स्टार्ट हो जाती है बालों का सफ़ेद होना, बालों में डैंड्रफ, खुश्की की समस्या, या फिर बालों की झड़ने की समस्या, बालों की ग्रोथ जो रुक जाती है, या फिर न्यू बाल आते हैं तो जड़ों से ही आते हैं। इसीलिए बालों की जड़ों को क्लीन रखना है। कोई भी रेमेडी अप्लाई करें तो बालों की जड़ों में सबसे पहले लगाना है, जैसे कि मेरा मानना है। और वैसे आपको जिस तरीके से सुविधा लगे इस रेमेडी को लगा सकते हैं, लेकिन मैं तो यही कहूँगी कि सबसे पहले बालों की जड़ों में ज़रूर अप्लाई करिए, उसके बाद पूरे बालों में ऑटोमेटिकली लग जाते हैं। और जब भी इस रेमेडी को लगाएं तो अपने हाथों की जो उंगलियां हैं उससे आपको मिलाते हुए लगाना है, ताकि बालों की जड़ों तक अच्छे से रेमेडी पहुंच जाए। और प्याज का रस जाते ही अपना जादू दिखाना शुरू कर देता है। उसी प्रकार से आंवला अगर आप लगातार लगाएं तो बालों की कोई भी समस्या नहीं होगी और बालों की झड़ने, टूटने, सफ़ेद होने की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। साथ ही समय से पहले आजकल बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं, बच्चों के बाल भी सफ़ेद होने लग जाते हैं, तो ये इस रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट वैसा नहीं है। तो आप इस रेमेडी को टीनेजर्स के ऊपर, बच्चों के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगर प्याज वगैरह सूट नहीं करता आपकी स्किन को, तो पहले हल्का सा पैचेस ट्राई कर ले, फिर जाकर इस रेमेडी को अप्लाई करें। तो मैं इस तरीके से ब्रश के मदद से लगा ले रही हूँ। तो एक बार में ही पूरे बाल जो है वो काले नहीं हो जाते हैं। इस रेमेडी को लगातार आपको लगाना होता है, जैसे कि मैंने बताया वीक में कम से कम दो तीन दिन ज़रूर लगाइए और धीरे धीरे करके आपके बाल सारे काले होने लगेंगे। बालों की जो झड़ने टूटने की समस्या वो तो भी एक बार में ही दूर होगी, लेकिन कंटिन्यू लगाते रहेंगे तो फिर बालों की जो झड़ने की समस्या बहुत ही काफ़ी हद तक कम होने लगेगी। धीरे धीरे से बालों का झड़ना बंद ही हो जाएगा। लेकिन दो चार बाल तो नॉर्मली झड़ते ही हैं और कभी-कभी तो दस बाल आठ बाल भी ऐसे नॉर्मली झड़ने लग जाते हैं। तो हफ्ते में तीन दिन शैम्पू करना भी ज़रूरी है। उसी तरीके से बाल में कोई पैक लगा लीजिए। तो ये तो बहुत ही बेस्ट पैक है, हेयर पैक, जो कि आप इजीली बना सकते हैं और इसको लगा सकते हैं। शैम्पू करने से पहले लगा लीजिए, बीस तीस मिनट के लिए रहने देना है अपने बालों पे। उसके बाद आपको कोई भी हर्बल शैम्पू जो आप यूज करते हो, अपना फेवरेट शैम्पू, उसे शैम्पू कर लेना है। नॉर्मल पानी से बालों को धो लेना है। उससे पहले मैं हल्का सा मसाज भी कर ले रही हूँ, जो कि डेड सेल्स हो गए स्किन पे जो स्कैल्प पे पड़े होते हैं वो सब निकल जाएंगे और बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। अगर आपके पास मोटी कंघी हो तो उस तरीके से आप कंघी कर सकते हैं और जिससे बालों की जड़ों के साथ साथ पूरे बालों में रेमेडी अच्छे से लग जाए। उसके बाद हम अपने बालों को बांध करके छोड़ देंगे और आप चाहे तो कोई भी हेयर कैप जो होता है, शावर कैप, वो लगा सकते हैं। और जो रेमेडी थोड़ी सी बच गई थी मैं पूरे बालों में लगा ली हूँ और ऊपर से भी लगा ले रही हूँ थोड़ा सा। उसके बाद इस तरीके से कम से कम 30-40 मिनट के लिए रखना है, नहीं तो आप एक घंटे के लिए मैक्सिमम रख सकते हैं इस रेमेडी को लगाने के बाद। लेकिन ऊपर से कोई शावर कैप जरूर लगा लीजिए या फिर कोई प्लास्टिक लगा लीजिए जिससे पूरी तरीके से सूख ना पाए। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से धोना है, शैम्पू हल्का सा करना है। फिर आप देखेंगे आपके बाल इतने ज़्यादा सिल्की शाइनी हो जाएंगे, चमकदार हो जाएंगे, स्मूथ बाल हो जाएंगे कि सचमुच आप चौंक जाइएगा। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत लोगों का भला हो जाएगा जिनके बाल झड़ रहे हो ना सचमुच। तो वीडियो को लाइक भी कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमने बालों को ट्रिमिंग कराया जैसा कि आप लोगों को पता होगा, और जो हमारे बाल आप देख पा रहे हैं कोई भी केमिकल वगैरह मैं यूज़ नहीं करती हूँ और बालों की ग्रोथ बढ़ने लग गई है। मैं बहुत खुश हो रही हूँ आजकल और बालों की झड़ने की समस्या कम हुई है। जैसे कि मैं उतना सा ज़्यादा केयर नहीं कर पाती हूँ, फिर भी बेस्ट है DIY home remedies, आप ज़रूर ट्राई कीजिए friends. Thank you so much for watching. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।